नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. kala dhaga आपकी किस्मत को बदल भी सकता है और संवार भी सकता है। काला धागे के बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं। काला धागा हाथों में, पैरों में बांधने की प्रथा अभी से नहीं है, बहुत पुराने सालों से है। बहुत लोग हाथ में बांधते हैं, पैर में बांधते हैं, गले में बांधते हैं, बाह में बांधते हैं और यहाँ तक कि पैर के अंगूठे में भी बांधते हैं। आखिर क्यों बांधा जाता है? नज़र दोष से बचने के लिए। लेकिन अगर हम इसके बारे में विस्तार से बात करें तो काला धागा में नौ गांठ लगाने से बहुत सारी चीज़ों को आप कंट्रोल कर सकते हैं। कैसे, आइए जानते हैं विस्तार से। देखिए, वास्तव में जो काला धागा है ये रंग ही कुछ ऐसा है कि वो नकारात्मक ऊर्जा को सोख लेता है और वैज्ञानिक कारण भी यही है कि हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है और ये पांच तत्व हैं पृथ्वी, वायु, अग्नि, जल और आकाश। अब इनसे मिलने वाली ऊर्जा हमारे शरीर का संचालन करती है और इनसे मिलने वाली ऊर्जा से ही हम सभी सुविधाओं को प्राप्त करते हैं। जब किसी इंसान की बुरी नज़र हमें लग जाती है तो इन पांच तत्वों में से मिलने वाली जो सकारात्मक ऊर्जा है वो हम तक नहीं पहुंच पाती, इसीलिए काला धागा बांधा जाता है। आप काला धागा बहुत सारे लोग वैसे अपने पसंद के अनुसार आप बांध सकते हैं कहीं भी, अधिकतर लोग पैरों में बांधते हैं या फिर कलाई में। अब काला धागे में भगवान का लॉकेट भी धारण करते हैं, ये सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है। लेकिन बुरी नज़र से बचने के लिए काले रंग की चीज़ों का इस्तेमाल भी किया जाता है, जैसे कि काला टीका, काला धागा। तो काला धागा पहनने की परंपरा भले ही प्राचीन समय से है, लेकिन आज हम उसके बारे में विस्तार से बात करेंगे। यदि जीवन में धन की मुश्किलें ज़्यादा परेशान करे तो लाल किताब के अनुसार अगर हम देखें तो मंगलवार के दिन काला धागा आप अपने, अगर पुरुष हैं तो दाहिने कलाई या फिर पैर में बांधें और अगर आप लड़की या महिला हैं तो बाएं कलाई या पैर में बांधें। खासकर जो विवाहित महिलाएं हैं वो कलाई में न बांधकर पैरों में बांधें तो ज़्यादा अच्छा है। इस धागे को वैसे तो पैर में बांधना ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपको हड्डियों की समस्या है, ज्वाइंट पेन है, तो आप काला धागा पैर के अंगूठे में बांध सकते हैं। अब कई बार क्या होता है, बार बार चोट चपेट लगता है, तब ऐसी स्थिति में भी पैर के अंगूठे में काला धागा धागा बांधना अच्छा होता है। और जब भी आपको धागा बदलना हो आप मंगलवार के दिन भी बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर बार बार स्वास्थ्य खराब रहता है तब ये काला धागा जरूर पहन लें, क्योंकि जिन लोगों को पेट की समस्या है उनको भी पैर के अंगूठे में काला धागा पहनना चाहिए। इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, चोट चपेट दुर्घटनाओं से सुरक्षा मिलती है। कई बार क्या होता है, आंतरिक शक्तियां कमजोर होने के वजह से नज़र दोष जल्दी लगते हैं। ऐसे लोगों को भी अपने शरीर में काला धागा जरूर पहनना चाहिए और घर को बुरी नज़र से बचाने के लिए घर के मुख्य दरवाजे पर भी आप हनुमान जी के चरणों का सिंदूर लेकर इस काला धागा में नौ गांठ लगा के आप बांध सकते हैं।
तो kala dhaga नज़र से बचाने के साथ इसके उपाय आपके जीवन के तमाम परेशानियों को भी समाप्त करेगा। देखिए, बाजार में काले रंग का धागा रेशमी भी मिलता है, सूती भी मिलता है। आप पतला मोटा जो भी आपको मिले वो ले लें और इसका प्रयोग जब भी करें शनिवार के दिन करें। क्या करेंगे, शाम के वक्त हनुमान जी के मंदिर में kala dhaga लेकर चले जाइए। अब इस धागे में आपको नौ गांठें लगानी है। याद रखिए, नौ गांठ। हनुमान चालीसा पढ़ते हुए, यानी एक बार हनुमान चालीसा पढ़ने के दौरान आपको नौ गांठ अलग-अलग जगह एक ही धागे में अलग-अलग जगह लगा लीजिए। अब हनुमान जी के पैरों का सिंदूर इस धागे पर लगा लें, जितना भी गांठ लगाए हैं आपने हर जगह। अब इस धागे को आप अपनी कलाई में धारण करें। आप के शत्रु भी आपके बस में आ जाएंगे। आप जिसको जो भी आपके सामने रहेंगे वो बहुत हद तक आपकी बातें मानने लगेंगे। आपके जीवन की समस्याएं दूर हो जाएगी, क्योंकि ये kala dhaga सिद्ध हो चुका है। अब आप पर निगेटिव प्रभाव भी काम नहीं करेगा। और इसी धागे को अगर आप ऐसा ही धागा बनाकर अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर की तरफ से बांध दें या फिर तिजोरी में बांध दें तो आप जल्द ही आपके धन की बरकत होने लगती है और ऐसा करने से घर में धन मान सम्मान की वृद्धि भी होने लगती है। तो ये उपाय शनिवार को करें। किसी को बुरी नज़र से बचाने के लिए kala dhaga धारण करना तो बहुत अच्छा है। साथ ही अगर आप आपके घर में बच्चे हैं, आप चाहते हैं उनको kala dhaga पहना दें ताकि वो बुरी नज़र से बचे रहे, तो ओम शनैः नमः, ओम शनैः नमः का जप करते हुए नौ गांठ लगा दें और बच्चे के गले में पहना दें, तो बच्चे आपके सुरक्षित रहेंगे और बिल्कुल नकारात्मक ऊर्जा से बचे हुए रहेंगे। तो ऊपरी बला kala dhaga बुरी नज़र हवाओं को अवशोषित करता है और इसका असर हमारे शरीर पर नहीं होता। ये सुरक्षा कवच का काम करता है। और जब हम शनि दोष से बचने के लिए kala dhaga पहनते हैं तो शनि का प्रकोप भी हमारे ऊपर नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप नौकरी नहीं मिल रही, व्यापार नहीं चल रहा, तब आप एक छोटा सा प्रयोग करें। किसी भी मंगलवार या शनिवार के दिन एक kala dhaga लेकर पीपल के पेड़ के नीचे जाएं। कभी भी जा सकते हैं, सुबह से शाम तक में। अब पीपल की डाल में जितनी मर्जी उतनी बार धागा को लपेटें, लेकिन उसके बाद एक लाइन से सात बार गांठ लगा दें, अपनी मन्नत कहें, बिना पीछे मुड़े घर आ जाएं। आपकी जॉब की समस्या दूर हो जाएगी। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।